Hello everyone, this is doctor Shikha Gupta from Diva Hospital and IVF Centre. आज मैं आपको इंजेक्शन एचसीजी के बारे में बताने वाली हूँ। इंजेक्शन एचसीजी जो भी फर्टिलिटी ट्रीटमेंट पेशेंट्स लेते हैं उनको पता है कि डॉक्टर एचसीजी इंजेक्शन फ्रीक्वेंटली लगाते रहते हैं। एचसीजी इंजेक्शन का फर्टिलिटी ट्रीटमेंट में क्या रोल होता है? एचसीजी इंजेक्शन जो है, हम पेशेंट को बीज बनाने की जब दवाइयाँ देते हैं और पेशेंट को सोनोग्राफी के लिए बुलाते हैं ये चेक करने के लिए कि उसका बीज बना है कि नहीं बना है। जब उसका बीज बन जाता है, बीज बनना किसको कहते हैं? बीज का साइज़ एटलीस्ट 18 से 22 मिलीमीटर का होना चाहिए, तब उस बीज को हम बना हुआ कहते हैं। कई बार बीज छोटा होता है, 15 एम एम, 16 एम एम का होता है, तो वो पका हुआ बीज या परिपक्व बीज नहीं होता है, वो कच्चा बीज होता है। तो उस पर हम कभी इंजेक्शन एचसीजी नहीं लगाते। जब बीज का साइज़ 18 से 22 मिलीमीटर का हो जाता है तब हम इंजेक्शन एचसीजी लगाते हैं। एचसीजी इंजेक्शन का क्या काम होता है? एचसीजी इंजेक्शन का काम होता है ovulation. ovulation क्या होता है? ovulation होता है बीज का अंडेदानी में से छूटना और फैलोपियन ट्यूब में आना। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो हमारी मेडिसिन सब बेकार हो जाती हैं और एग जो है वो ओवरी में ही ट्रैप्ड रह जाता है और फिर कंसेप्शन नहीं होता। तो एचसीजी एक तरीका है जिससे प्रेगनेंसी होने की संभावनाएं बढ़ाई जा सकती हैं। एचसीजी इंजेक्शन का क्या डोज होना चाहिए? एचसीजी इंजेक्शन का डोज 5000 से 10000 के बीच में कुछ भी लगा सकते हैं। मैं जनरली 10,000 डोज प्रेफर करती हूँ और मैं सभी पेशेंट को ovulation या इसको दूसरी भाषा में हम ट्रिगर कहते हैं या रप्चर, हम पेशेंट को एचसीजी 10,000 देते हैं और फिर हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि पेशेंट को इंजेक्शन लगाने के बाद ovulation हो ही गया होगा और उनको टाइम्ड इंटरकोर्स, मतलब उनको नेक्स्ट 4-5 डेज तक साथ में रहने के लिए हम सलाह देते हैं। तो एचसीजी इंजेक्शन क्या ये नुकसानदायक है? नहीं, एचसीजी इंजेक्शन बिल्कुल सेफ़ है। जब हम पेशेंट को हर महीने एचसीजी इंजेक्शन लगाते हैं तो पेशेंट को लगता है कि पता नहीं क्यों लगा रहे हैं, इससे क्या फ़ायदा है, क्या इससे कुछ लगातार लगाने से नुकसान तो नहीं हो जाएगा। तो मैं आपको क्लैरिफाई कर देती हूँ कि एचसीजी इंजेक्शन एक नेचुरल हार्मोन होता है जो ovulation के टाइम पर शरीर से भी सिक्रेट होता है और जब पेशेंट प्रेग्नेंट होता है तब भी ये हार्मोन पेशेंट की प्रेगनेंसी कंटिन्यू करने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो एचसीजी इंजेक्शन ना केवल पेशेंट को कंसीव होने में हेल्प करता है, उसके साथ साथ वो प्रेगनेंसी को कैरी करने के लिए भी हेल्प करता है। क्या इसके नुकसान कुछ होते हैं? इसके नुकसान कुछ नहीं होते हैं, पर लेकिन कई बार अगर हमने इंजेक्शन्स लगा के पेशेंट के मल्टीपल एग्स बनाए होते हैं तो एचसीजी इंजेक्शन की वजह से कई बार पेशेंट को उल्टी, उबका और पेट में पानी भरने की एक छोटी संभावना रहती है। पर क्योंकि हम ये सब चीज़ें करते हुए पेशेंट की सोनोग्राफी के बाद ही हम इंजेक्शन लगाते हैं तो ऐसी पॉसिबिलिटी होने का चांस ही ऑलमोस्ट ज़ीरो होता है। तो आप बिल्कुल बेफिक्र होकर एचसीजी इंजेक्शन अपने फर्टिलिटी ट्रीटमेंट में हर महीने सेफली लगा सकते हैं। Thank you.